तो आज हम लोग बनाएंगे एक बहुत ज़्यादा टेस्टी सा नाश्ता जो बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएगा और ये खासकर बहुत टेस्टी लगेगा, जो आप सुबह के नाश्ते या फिर शाम के स्नैक्स में बना के खा सकते हैं, बहुत हेल्दी भी है। चलिए आज की recipe बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे हमने लिए हैं ये छोटे वाले चावल, आप कोई भी चावल का इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे ना आप दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख दीजिए, जिससे ये ना जो है फूल जाएं। और उसके बाद ना हम लोग इसे पीसेंगे और इस महीन सा पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे हमने एक बड़ी मिक्सी जार ली है और इसमें ना चावल डाल दिए हैं। पहले पानी नहीं डाला है, थोड़ी देर बाद ना आप इसमें पानी डाल लीजिएगा और फिर इसका एक ऐसा पेस्ट बना लेंगे। और बाद में तो हम लोग इसमें और पानी का इस्तेमाल करेंगे ही। और फिर हमने इसमें ना देखिए इस पेस्ट को बना लिया है, थोड़ा पानी ऐड कर दिया है, इससे ना थोड़ी रनी बैटर सा लग रहा है। और अब हम लोग इसमें ऐड कर देते हैं ना दो चम्मच बेसन। इससे ना ये जो हमारा बैटर है थोड़ा सा थिक हो जाएगा और ना ये एकदम इस तरीके से बन जाएगा जो बैटर होगा, वरना एकदम पानी पानी सा रहेगा तो वो अच्छे से फैलाएगा भी नहीं। और ये जो बेसन है ना इसको आप इस तरीके से मिक्स कर लीजिएगा, लम्स नहीं रहने चाहिए। और हमने यहाँ ली है ढेर सारी सब्जी जैसे कि प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, हरी मिर्च और गाजर, जिसे ऐसे छोटे छोटे चॉप कर लिया है। अब हम लोग एक पैन लेंगे जिसमें ऐड कर देते हैं एक छोटा चम्मच सरसों का तेल, और बहुत कम से कम तेल का इस्तेमाल यहाँ पे हम लोग कर रहे हैं। तेल को इस तरीके से फैला लेंगे और फिर हम लोग इसमें ऐड कर रहे हैं आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच सरसों, और फिर इसमें ऐड कर देते हैं हींग आधा छोटा चम्मच और करी पत्ता। और फिर हम लोग इसमें ऐड करेंगे थोड़ी सी अदरक, हरी मिर्च और इसे मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम आप मीडियम रखिएगा। फिर इसमें ऐड कर देते हैं हम लोग सफ़ेद तिल, जिसको हम लोग सेसमे सीड्स भी बोलते हैं। तो जब ये सारी चीज़ें डालें ना, गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखिएगा या फिर एकदम लो रखिएगा। फिर हम लोग इसमें प्याज ऐड करेंगे, गाजर ऐड करेंगे, शिमला मिर्च ऐड करेंगे और टमाटर जो भी हमने बारीक चॉप किया था। तो इस recipe में ना आपके पास जो इंग्रेडिएंट्स आप उसका इस्तेमाल कीजिए, बहुत से इंग्रेडिएंट्स आप खुद से मिला के भी डाल सकते हैं। और उसके बाद ना ये जो सब्जियां हैं ना इसे बस हमें थोड़ा सा पकाना है, तो इसे तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे, जिससे ना इसका थोड़ा कच्चापन चला जाए। इसको आपको भूनना नहीं है, ना ही इसका कलर चेंज करना है। तो बस दो से तीन मिनट के बाद सब्जी यहाँ पे हमारी तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देते हैं और इसे हम लोग साइड रख देंगे। और अब हम लोग ना बैटर में मिला देते हैं आधा छोटा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच रेड चिली फ्लेक्स और आधा चम्मच चाट मसाला। अब ये जो हमने सब्जियों वाला मिक्सचर बनाया है ना, इसको आप थोड़ा सा ठंडा होने दीजिएगा और फिर ही बैटर में ऐड कीजिएगा। फिर हम लोग इसको ऐड कर देंगे और इसके ऊपर ऐड करेंगे सफ़ेद नमक स्वाद अनुसार, थोड़ा सा काला नमक और फिर इसमें ऐड कर देते हैं धनिया के पत्ते। अब इसे हम लोग कर लेंगे मिक्स। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो आपको इसका बैटर ऐसे बनाना है जिस ना जिसको आप पैन पे अच्छे तरीके से फैला पाएँ, ना ही ज़्यादा पतला होना चाहिए ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए, एकदम परफेक्ट बैटर बनाइएगा जिसको ना हम लोग अच्छे तरीके से स्प्रेड कर पाएँ।
तो ये देखिए यहाँ पे जो हमारा बैटर है वो बनके तैयार है। ऐसे ही बैटर आपको बनाना है। तो हम लोग ना इसको पैन पे डालने के लिए और फैलाने के लिए ना कुछ ऐसे कलछुल का इस्तेमाल करेंगे, इससे बहुत आसानी हो जाती है। इससे ना ये पैन पे आराम से डल भी जाएगा और अच्छे तरीके से फैल जाएगा। तो यहाँ पे आपको नॉन स्टिक पैन का इस्तेमाल करना है और पैन आपका एकदम गर्म नहीं रहना चाहिए, इन सारी बातों का ध्यान रखना है, वरना ना यहाँ पे जो हम लोग ये चीला बना रहे हैं ये चिपक जाएगा। और अब हम लोग पैन को कर लेते हैं ग्रीस। तो बहुत कम तेल का इस्तेमाल कर रहे हैं, आप चाहें तो घी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं और बटर का भी कर सकते हैं। और बस इसे पैन पे कुछ इस तरीके से हम लोग फैला लेंगे और फिर ढक देंगे। अब हम लोग ना इसे लो टू मीडियम फ्लेम पे एक साइड तक तब तक पकाएंगे जब तक ये जो ऊपर वाला हिस्सा है ना ये आपको एकदम सूखता हुआ ना दिखे, कुछ इस तरीके से। और फिर हम लोग ना ये ऊपर वाले हिस्से पे भी ऑयल लगा देंगे और उसके ऊपर इसे पलट लेंगे। तो ऐसे ही ना आप इसे अलट पलट के जब तक इसका जो कलर है ना वो हल्का से एकदम गोल्डन ब्राउन ना आ जाए ना तब तक पका लीजिएगा, जिससे ना ये अच्छे तरीके से पक भी जाएगा और ना ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। बाहर से क्रिस्पी अंदर से एकदम सॉफ्ट रहता है। तो आप इसकी दूसरी साइड देख सकते हैं कि ना वो थोड़ी पक चुकी है लेकिन अभी थोड़ी कच्ची है। तो इसे आप ऐसे ही ढक के मीडियम फ्लेम पे अलट पलट के पका लीजिएगा। और चीला बनाना बहुत आसान होता है, इसमें ज़्यादा मेहनत नहीं लगती है। तो यहाँ पे आप देख सकते जो चावल का चीला है ना वो पक चुका है। तो अब हम लोग ना इसे निकाल लेते हैं। तो ऐसे ही हम लोग दो से तीन चीले बना लेंगे और फिर आपको गर्मा गर्म सर्व करके दिखाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे बहुत ज़्यादा टेस्टी से शाम का स्नैक या फिर सुबह का नाश्ता बन के तैयार है, जो हमने चावल और बहुत सारी सब्जियों से बनाया है, जो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है। आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं या फिर सॉस केचप कुछ भी ले सकते हैं, आपको ये बहुत टेस्टी लगेगा। तो एक बार आप ये टेस्टी से चावल और सब्जी के जो चीले हैं ना इन्हें ज़रूर बनाइएगा। बनाना बहुत आसान है लेकिन ये बहुत टेस्टी बन के तैयार होते हैं और बहुत हेल्दी हैं। एकदम झटपट से ये स्नैक्स बन जाएंगे। और अगर आपको हमारी आज की recipe पसंद आई है तो लाइक कीजिए, हमारे channel easy cooking with Neelu पर अगर आप नए हैं सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा। मिलते हैं आपसे अपने अगले वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए thank you और बाय बाय।